दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे on his Blindness के बारे में, रिलीजियस Sonnet। सबसे पहले आपके लिए इस वीडियो में देखिए शॉर्ट नोट्स में आपको पूरा on his Blindness के बारे में बताया जाएगा। सबसे पहले देखिए on his Blindness एक रिलीजियस Sonnet है। इसकी जो थीम है वो रिलीजियस Sonnet है, क्योंकि जो पोइट है वो भगवान के प्रति पहले उदासीन है कि भगवान उससे उसके पोइटिक टैलेंट का यूज करने के लिए हिसाब मांगेगा, और बाद में जो है पोइट के मन में विचार आता है कि भगवान ऐसा नहीं करेगा और वह धैर्यपूर्वक जो है उस भगवान में विश्वास करेगा। तो यहाँ पर जो थीम है वो है रिलीजियस। On his Blindness का देखिए John Milton जो है 1608 में उनका जन्म हुआ था, 1608 में, और 1674 में उनकी डेथ हुई थी। ये प्योरिटन एज से बिलोंग करते हैं। पोइम जो हमारी है टोटल 14 लाइंस की है, जिसके तो टू पार्ट्स हैं, जिसे ऑक्टेव और सेस्टेट कहा जाता है। ऑक्टेव पार्ट्स में 8 लाइंस है और सेस्टेट पार्ट में 6 लाइंस है। ऑक्टेव पार्ट में जो क्वेश्चन है देखिए, और सेस्टेट पार्ट में क्या है, आंसर है। यानी ऑक्टेव पार्ट में जो है पोइट के मन में क्वेश्चन उठ रहा है और सेस्टेट पार्ट में उसका जो, अ, मन है वहाँ पर जो आंसर है वो उसको ढूंढ रहा है, तो वो सेस्टेट पार्ट में है। 6 लाइंस सेस्टेट पार्ट की है और ऑक्टेव 8 लाइंस की है। और टोटल कितने लाइंस की पोइम है, 14 लाइंस की। उसके बाद हम इस पोइम की मीटर की बात करें तो आयम्बिक पेंटामीटर है और पोइम में एक वर्ड यूज हुआ है टैलेंट। तो टैलेंट के यहाँ पर दो अर्थ हैं, एक तो है पोइटिक टैलेंट जो उसकी राइटिंग पोइम्स का जो टैलेंट है, और दूसरा यहाँ पर टैलेंट का रेफरेंस दिया गया है एक करेंसी के लिए, जो पैराबल ऑफ टैलेंट है, चैप्टर नंबर 25 ऑफ the gospel of Matthew, जिसमें बताया गया है कि 3 सर्वेंट होते हैं और एक व्यापारी, एक मर्चेंट होता है। जब वो कहीं जा रहा होता है तो वह उनको करेंसी दे जाता है, जिसे हम टैलेंट कहते हैं, और उनमें से एक जो होता है सर्वेंट उसे वो डबल कर देता है, और एक सर्वेंट ऐसा होता है जो बिल्कुल उसको यूज नहीं करता, उसे दबा देता है ज़मीन में। तो जो सर्वेंट उसको यूज नहीं करता है तो वो उसे, उसे ये डर होता है कि उसका मालिक जब आएगा उसे डांटेगा, उसका मालिक उसे डांटता है। तो उसी तरह पोइम जो है, पोइट भी अपने मन में सोच रहा है कि भगवान मुझे डांटेगा क्योंकि मैंने अपने पोइटिक टैलेंट को यूज नहीं किया है और अब मेरी आंखों की रोशनी जा चुकी है। तो देखिए यहाँ पर Sonnet है, इसे पेट्रार्कन Sonnet कहते हैं, इटालियन Sonnet भी कहा जाता है। rhyme स्कीम है देखिए A B B A, A B B A, C D E, C D E. तो टोटल यहाँ पर देखिए 14 लाइन्स की हो गई। rhyme स्कीम को समझने के लिए यहाँ पर मैंने वर्ड्स लिखे। देखिए सबसे पहले हमारी जो लाइन है पोएम की है, how I consider, when I consider how my light is spent. तो यहाँ पर देखिए स्पेंट आ गया यहाँ पर। उसके बाद सेकंड वर्ड में यहाँ पर देखिए वाइड है तो ए बी हो गई। फिर उसके बाद थर्ड लाइन में हाइड है, बी हो गई। फिर बेंट आ गया ए। तो पोएम स्टार्ट होती है when I consider how my light is spent in this dark world and wide. तो इस तरह से देखिए यहाँ पर rhyme स्कीम को आप समझ सकते हैं, A B B A, A B B A, C D E और सी डी ई। तो टोटल 14 लाइन्स हो गई। उसके बाद देखिए वोल्टा जो होता है जो है बिटवीन टू पार्ट्स में एक थीमेटिक टर्न होता है एक प्रकार का, जैसे कि हम इसमें अगर आप समझें तो वोल्टा का मतलब टू पार्ट्स में यहाँ पर देखिए पोइम चल रही है जब on his Blindness, तो इसमें स्टार्टिंग में क्या हो रहा है कि पोइट बहुत ही दुखी है, वह अपने मन में सोच रहा है कि मैंने अपने पोइटिक टैलेंट का यूज नहीं किया, भगवान उसे डांटेगा। और अचानक से उसके मन में एक विचार आता है कि भगवान ऐसा नहीं करेगा, क्योंकि भगवान के पास बहुत सारे एंजल्स हैं, बहुत सारे उसके जो भी हैं शिष्य हैं, उसकी एक कहने पर हज़ारों दूर की यात्रा करते हैं, उसकी एक कमांड पर इतने सारे सर्वेंट उसके लिए तैयार हैं, तो उसे क्या करना चाहिए, धैर्य से विश्वास करना चाहिए भगवान में। तो अचानक उसके मन में परिवर्तन होता है। उसके बाद देखिए 24 सोनेट्स बाय Milton ने लिखी है, जिसमें से 18 क्या है इंग्लिश में लिखी गई हैं, और ये हमारी क्या है 19 नंबर Sonnet है जो 1652 में लिखी गई है और 1673 में पब्लिश हुई है। At the age of 44 Milton become completely blind. Milton जो है बिल्कुल पूर्ण रूप से अंधा हो चुका था, उसने अपने आंखों की रोशनी खो दी थी at the age of 44। उसके बाद इस पोइम में एक वर्ड आया डे लेबर, जिसे हम कहते हैं हार्ड वर्क, यानी कि दिन का जो डे लेबर है। तो ये दोस्तों हमने पोइम को शॉर्ट्स में इंपॉर्टेंट इसके एस्पेक्ट समझे। आपको ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।